हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आज की वीडियो खास है और खास ये है कि हमने एक न्यू सब्जेक्ट की क्लासेस स्टार्ट कर दी है और वो है हमारा, बहुत बच्चे कह रहे थे, that is principle of marketing. पिछली बार मैंने लॉ का, बिज कंपनी लॉ का सिलेबस करवाया था, बहुत बच्चे उससे खुश थे कि सर समझ में आ गया सारी चीजें, क्योंकि मेरा मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि आप एग्जाम के बेसिस पे किस तरीके से प्रिपेयर कर पाएँ और आप जो भी पेपर में क्वेश्चंस आता है आपको पता हो कि इसके अंदर क्या कंटेंट लिखना है। तो principle of marketing जो कि आपका सेमेस्टर तीन में भी है, सेमेस्टर पाँच में भी है, दोनों के अंदर है ये सब्जेक्ट। तो मैं दोनों ही के लिए स्टार्ट करने जा रहा हूं, सेमेस्टर तीन के लिए भी और सेमेस्टर पांच के लिए भी, ठीक है। तो प्रिंसिपल ऑफ, अब ये क्लासेस जो है कैसे चलने वाला है, क्या-क्या सब्जेक्ट्स होगा, एक बार डिस्कस करेंगे। ये क्लासेस रिकॉर्डेड मोड पे रहेगा, जो बच्चे एप्लीकेशन पे आते हैं लाइव क्लास नहीं रहेगा, वो रिकॉर्डेड रहेगा। जो भी रेगुलर बेसिस पे क्लासेस डलेंगी आपको पीडीएफ नोट्स, कंटेंट वगैरह जैसे पहले मिलता आया है वैसे ही मिलता रहेगा। यूट्यूब के ऊपर थोड़ा डिले आएगा, अभी नहीं आएगा, थोड़ा रुक के आएगा। एक बार पहले मैं सारी वीडियो रिकॉर्ड करूंगा अच्छे से, फिर यूट्यूब पे डलने लग जाएगा। बाकी जो अभी बच्चे एनरोल होंगे उसके साथ बहुत रीजनेबल और मिनिमम प्राइस पे आया है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो। अब जिन बच्चों ने फाइनेंशियल principles of marketing सोचा है कि हमें लेना चाहिए, तो उनको कंटेंट भी पता होना चाहिए कि क्या-क्या है। तो अगर मैं कंटेंट की बात करूं तो इसके अंदर सर पांच यूनिट, वैसे तो हालांकि आप सभी को पता है कि ऑलवेज हमेशा से कितने यूनिट होते हैं सर, पांच यूनिट ही होते हैं किसी भी सब्जेक्ट के अंदर, है ना। चलिए थोड़ा सा मैनेज कर लेते हैं। अ, एक काम करते हैं, अभी थोड़ी देर में इसको ऊपर लेंगे, है ना, हम पहले आराम से देख लेते हैं। ये सर हमारे पास कुछ इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। सर कितने यूनिट है इसके अंदर, पांच, और हर एक यूनिट जो है ना वो ट्वेंटी मार्क्स का है। ये भी बीस नंबर का है, ये भी बीस नंबर का है और ये भी बीस नंबर। यहाँ पे तीन यूनिट की आपको इंफॉर्मेशन मिल रही है। सभी यूनिट कितने नंबर का है, बीस नंबर का। चलिए फर्स्ट यूनिट है हमारा introduction of marketing and marketing environment.
सर मार्केटिंग क्या है और मार्केटिंग के एनवायरनमेंट मतलब हमें किस हिसाब से मार्केटिंग करना चाहिए। एनवायरनमेंट का मतलब है, जैसे मान लेते हैं मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लूँ, फेयर एंड लवली का एग्जांपल ले लेते हैं। क्या फेयर एंड लवली का एग्जांपल मुझे कश्मीर में करने का कोई फायदा मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे जरूरत ही नहीं है लोगों को। लेकिन केरल में बहुत फायदा मिल जाएगा आपको, क्योंकि वहाँ पे जरूरत है। तो एक हमारा स्किन के हिसाब से भी हमें प्रोडक्ट को बेचना है। तो ये क्या है, हमें एनवायरनमेंट पहले पता करना होता है। एक छोटा सा मैंने एग्जाम्पल लिया। तो इसी सिचुएशन के अंदर introduction of marketing and marketing environment क्या है, इसके अंदर देखेंगे क्या क्या सीखेंगे सर। सबसे पहला तो वही स्कोप होता है, कॉन्सेप्ट क्या है मार्केटिंग का, बेसिक थ्योरी हर चैप्टर में होता है, क्या क्या मार्केटिंग के फिलोसफीज हैं, सर्विस मार्केटिंग में कौन कौन सी होती है, मार्केटिंग मिक्स क्या है, आपने ट्रिपल पी पढ़ा होगा। इसके बाद मार्केटिंग एनवायरनमेंट में क्या है, नीड स्टडी, हम पहले स्टडी करेंगे कि भाई हमें, क्योंकि हम कोई भी प्रोडक्ट को जब हम लॉन्च करते हैं ना, तो हमें पहले ये पता होना चाहिए कि लोगों की जरूरत है भी या नहीं है। जैसे मैं principle of marketing सिलेबस को लेके आ रहा हूँ लाइव क्लासेस, मतलब क्लासेस के अंदर, तो मैंने बहुत स्टडी किया, बहुत बच्चों से बात किया, बहुत बच्चों के क्या है सर इसको भी कर दो और एक डिस्काउंटिंग प्राइस पे हमें दे दो, हम कर लेंगे। तो मुझे लगा कि भाई जरूरत है, इसलिए मैं इस सब्जेक्ट को लॉन्च कर रहा हूँ। तो सेम उसी तरीके से अब आपका सप्लायर्स क्या होता है, मार्केटिंग एंड ऑल, इसमें पढ़ेंगे। दूसरा कंज्यूमर बिहेवियर और मार्केटिंग सिलेक्शन। कंज्यूमर बिहेवियर का मतलब सर कंज्यूमर का हमेशा टेस्ट चेंज होता रहता है। क्लॉथ में देख लो फैशन कितनी तेजी से बदल जाता है। पहले वॉचेस की बात करूँ तो नॉर्मल वॉचेस आती थी, अब स्मार्ट वॉचेस हो गई। पहले हम व्हाइट बोर्ड पे क- पढ़ाते थे, अब व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाने के बाद बच्चों का रहता है सर इस पे मत पढ़ाओ मजा नहीं आता, तो स्मार्ट बोर्ड पे आना पड़ा। तो उसके अकॉर्डिंग हमें देखना पड़ता है। तो नी इसके अंदर भी क्या है, नीड एंड स्टडी, कंज्यूमर का बिहेवियर, बहुत सिंपल सा सब्जेक्ट है। स्टेजेस कौन कौन से होते हैं बाय करने के, कि कंज्यूमर पहले क्या प्रोडक्ट बाय करता है। फैक्टर इन्फ्लुएंसिंग, जैसे इन्फ्लुएंशियल मार्केटिंग आप यूट्यूब वगैरह पे देखते होगे प्रोडक्ट को, वही सारी चीजें हैं। मार्केटिंग सिलेक्शन, क्या प्रोडक्ट आपको कौन से मार्केट में बेचना है, वो चीजें इसमें पढ़ेंगे दूसरे यूनिट में। जब हम इस सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे पढ़ना तो बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, अभी तो मैं बस ओवरव्यू दे रहा हूँ कि इस तरीके से चीजें हैं। आपका product decision and new product development. अब कई बार होता है कि हमें डिसीजन लेना पड़ता है कि हमें नए प्रोडक्ट को बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। कई बार हम नए प्रोडक्ट को बनाते हैं जिसकी वजह से हमारा पूरा का पूरा बिजनेस बर्बाद हो जाता है एक तरीके से। नए डिसीजंस, नए प्रोडक्ट, नए पाइपलाइन में जाने के बाद बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। बहुत सारी कंपनीज ऐसी कंपनीज है जो नए प्रोडक्ट के अंदर गए, नए प्रोडक्ट के अंदर उसने एंटर किया और जो उनका एग्जिस्टिंग गुडविल था वो पूरा का पूरा खत्म हो गया, बहुत नुकसान भी झेलना पड़ा। तो यहाँ पे इन्हीं बातों को समझेंगे, कब हमें नए प्रोडक्ट को लॉन्च कर देना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, ठीक है।
अब मैं इसी चैनल की बात करूँ कि इसी चैनल पे मैं अब आर्ट्स की वीडियो को डालने लग जाऊँ, साइंस की वीडियो को डालने लगूं, मैं सोचूं कॉमर्स की वीडियो तो बहुत डाल ली, अब ये डालता हूँ, तो मैं मार्केट मतलब मैं गलत वे में जा रहा हूँ, क्योंकि जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके नीड्स है bcom की क्लासेस और मैं आर्ट्स की क्लासेस दूँ तो क्या करेंगे उसका, है ना। तो इसी तरीके से हमें क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्ट का डिसीजन कि क्या प्रोडक्ट हमें यूट्यूब पे डालना है और न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट और क्या नए नए कोर्सेस लेके आए जिससे बच्चों को फायदा हो। यही चीज है, मैं थोड़ा कनेक्ट कर रहा हूँ, समझ रहे होगे आप। क्या कहता है इसमें, concept and the classification of level of product designing क्या होना चाहिए, वैल्यू प्रोडक्ट मिक्स क्या होना चाहिए, प्रोडक्ट का डेवलपमेंट कैसे होना चाहिए, न्यू प्रोडक्ट कैसा होना चाहिए, पैकिंग, लाइफ स्टाइल साइकिल, कितने दिन बाद आपको प्रोडक्ट को चेंज कर देना चाहिए, एंड ऑल सारी चीजों को हम इसमें पढ़ेंगे। प्योरली du के पार्ट से सिलेबस उठाया गया है, आप जाके देखोगे यही है। ये तीन यूनिट है। तो पहला यूनिट है सर एनवायरनमेंट को समझो, दूसरा यूनिट है सर बिहेवियर कंज्यूमर को समझो और मार्केट कहाँ पे आपको आ, सामान बेचना है। उसके बाद आप प्रोडक्ट को डिसीजन ले लो और नए प्रोडक्ट बनाने लग जाओ। इसी तरीके से सीक्वेंस में चल रहा है। चलिए सर इसके बाद आ जाते हैं हम यूनिट चार और पांच पे। ये रहा, इसी के ऊपर लिख देते हैं ना, यूनिट चार और पांच। चलिए, बहुत सिंपल सब्जेक्ट है सर ये थ्योरी का। तो अभी थोड़ा सा मेरे पास, मैंने कहा ही कि अब मेरे पास थोड़ा सा टाइम मिलेगा, रात को ग्यारह बारह बजे जो भी टाइम मिले मेरे को, दस बजे ग्यारह बजे मैं एटलीस्ट रिकॉर्ड तो कर पाऊंगा, क्योंकि मेरे पास अब ऑप्शन है ना रिकॉर्ड करने का। इसलिए मैंने सोचा चलो क्यों ना ये सब्जेक्ट को लेके आया जाए। चलिए क्लियर दिख रहा है, चलिए सर ठीक है। अब सर यहाँ पे क्या है सर हमारा प्राइसिंग डिसीजन। अब प्रोडक्ट बन गया, न्यू प्रोडक्ट, अब डिस अब डिस्ट्रीब्यूशन डिसीजन। प्राइसिंग का मतलब कई बार ना हम डरते हैं कि प्राइसिंग, जैसे कि हमने सोचा था कि हम अपना कोर्स बेचेंगे भाई दो हजार तीन हजार रुपए का, लेकिन फिर देखा यार बच्चों को नीड कोर्स की है, ये it is a fact, but ये भी फैक्ट है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो कि ये अमाउंट भी पेड नहीं कर सकते। फिर हम प्रोडक्ट की कॉस्ट को बहुत कम करके लेके आए और हमारी कोशिश से बहुत कम करके लेके आए। principles of marketing डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जाके पूछिए कितने का प्राइस है, एकदम मिनिमम प्राइस पे दिया जा रहा है। एफएम और फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपका सात आठ सौ रुपये में दोनों सब्जेक्ट हो जाता है उसके अंदर, वो आप डिस्क्रिप्शन। जिन बच्चों के कोर्सेज रह भी गए थे, नहीं एनरोल कर पाए थे, दोबारा वो ऑफर स्टार्ट है, अभी दोबारा एक दिन के लिए ओपन किया, आज कर सकते हैं, ठीक है। तो सर इसके अंदर प्राइसिंग ऑब्जेक्टिव क्या है, फैक्टर क्या है, ये सारी बातों पे आप पहले सोचोगे ना, किस तरह क्या प्राइस होना चाहिए, फिर डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ होना चाहिए, क्या डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क होता है हमारा, क्या हमें ऑनलाइन करना चाहिए या ऑफलाइन लोगों से करवाना चाहिए, ये सारी जानकारी होती है तभी हम अपने बिजनेस को सक्सेस कर पाते हैं। आगे है promotion and decision and development in marketing. कई बार होता है हम इतना प्रमोट कर देते हैं ना चीजों को कि मार्केट अपने आप डेवलप हो जाता है। मैं सिंपल सा एग्जांपल लूँ ना, यूपीएससी और आपका यूपीएससी के बाद हम बात करते हैं एसएससी, सीजीएल वगैरह जो ये कोर्सेस हैं, या फिर नीट, जेई, इन का इतना हाइप क्रिएट करा हुआ है ना मार्केट में। बच्चा दसवीं पास हुआ, मैं तो जेई में जाऊंगा, नीट में जाऊंगा। बच्चा ग्रेजुएशन हुआ, मैं तो यूपीएससी की तैयारी करूंगा। लेकिन कई बार इसके अंदर बच्चा अपने, मैं सिंपल सी बात करूं, अपने कैपेसिटी को भूल जाता है कि हम ये कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, और अपनी क्वालिटी को भूल जाता है कि हम इसे कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। तो चारों तरफ से एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया है, जितने भी साइंस के टीचर्स वगैरह उन्होंने चारों तरफ एनवायरनमेंट, इतने एड, पब्लिसिटी, तो बच्चों के माइंड में एक फिट हो गया है कि उन्होंने मार्केट क्रिएट कर दिया। बच्चा देखोगे साइंस, मैं इतने टाइम से पढ़ा रहा हूं, जहां पे बच्चे साइंस लेना पसंद नहीं करते थे, वहां पे मैक्सिमम बच्चे बोल रहे हैं कि अब हम साइंस लेंगे। बट हर किसी का अपना एक ना एज होता है, एक एज के बाद फिर दोबारा हमारे कॉमर्स कम्युनिटी का फिर से एक बार बोलबाला होगा। मैं, मुझे अच्छे से याद है 2010 और 11 में कॉमर्स का बहुत ज़्यादा बोलबाला था, लेकिन फिर दोबारा से डाउन डिक्लाइन में गया, साइंस का आ गया, अब फिर से साइंस का जाएगा और हमारी कम्युनिटी का फिर से आएगा कि कॉमर्स के अंदर चीज़ें हैं। तो हमें एक डिसीजन लेना है, प्रमोशन करना है और डेवलपमेंट इन मार्केटिंग, मार्केटिंग में क्या-क्या डेवलपमेंट करना है, कैसे करना है, वो सारी चीज़ों को। तो promotion, decision, communication value, communication process क्या होता है, ये सारी चीज़ों पे होगा। डेवलपमेंट में मार्केटिंग में क्या होगा हमारा, सूटेबल मार्केट कौन सा है, कॉन्सेप्ट ऑफ इशू क्या है, rural area, urban area, digital marketing करना है, ये सारी चीजें रहेंगी। तो ये पूरा का पूरा ना हमारा ओवरऑल सिलेबस है। मैं अगली वीडियो जब आऊंगा लेके तो उसके अंदर कितने चैप्टर्स है तोड़ के उसको बना के लेके आऊंगा। तो होपफुली आपको ये सिलेबस समझ में आया होगा। जो बच्चे कंफ्यूज हो रहे थे कि सर हमें principles of marketing लेना है नहीं लेना, थोड़ा थोड़ा मैंने आइडिया दिया। होपफुली आपको अगर अच्छा लगे तो डेफिनेटली लीजिए, और आप अपने दोस्तों को भी और जितने भी ग्रुप्स होते हैं, बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं टेलीग्राम वगैरह पे, आप सब डिस्कस करते हो, तो उसके अंदर आप बता सकते हो कि सर आप principles of marketing ले लो, बेटर है, कोई डरने वाली बात नहीं, बहुत इजी सब्जेक्ट है, बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो सर मिलते हैं इसी तरीके से हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। चैनल को सब्सक्राइब तो करते नहीं हो आप, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, और फिर हम आगे इसकी क्लासेस भी स्टार्ट करेंगे। और जिस बच्चे को एनरोल करना है अभी एप्लीकेशन पे, वो जाके कर सकते हैं। हमारी फीस जो है नॉमिनल फीस रखी हुई है, कोई भी बच्चा ले सकता है। अब नॉमिनल या सस्ते का मतलब ये नहीं है कि क्वालिटी से कोई भी कॉम्प्रोमाइज होगा, सारी चीजें आपको वो क्वालिटी देंगे, मतलब कि बेस्ट। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।